Hello students, good morning. ये चैप्टर जो ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशंस है इसको कंप्लीट किया गया था, लेकिन श्रेयांशी ने फ़ोन किया कि कुछ टॉपिक्स उनको कंफ्यूजन है। उन्होंने कहा कि अ, उसमें से इंटरेक्शंस जो है वो अच्छे से समझ में नहीं आया है, तो इसको हम रिकॉल करते हैं पॉपुलेशन interaction, ठीक है, जो आ, हम हम लोगों ने इसके बारे में भी बहुत अच्छे से रीड कर रखा है। Population growth, natality, mortality, immigration, emigration, ठीक है, इनके फार्मूले, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ और लॉजिकल ग्रोथ, इसके बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा। नेक्स्ट आती है बात पॉपुलेशन interaction, ठीक है। पॉपुलेशन interaction जैसा हमने आपको बताया कि जो डिफरेंट टाइप की पॉपुलेशन एक स्पेसिफिक प्लेस पे रह रही होती है, तो क्या होती है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ इंटरैक्ट करता है, ठीक है। Organism interact with each other in a specific population region और a particular region which is known as population interaction, ठीक है। जब डिफरेंट टाइप की पॉपुलेशन रह रही हो लेकिन एक पॉपुलेशन दूसरे पॉपुलेशन पे डिपेंड रह रही हो या दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर रही हो, तो इस टर्म को हम कहते हैं पॉपुलेशन interaction, ठीक है। बहुत ही सिंपल चीज़ है, इसमें कुछ भी टफ नहीं है कि आपको समझ ना आए, ठीक है। तो पहले आपको ही जानना है कि पॉपुलेशन interaction क्या है। तो पॉपुलेशन interaction एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें जो डिफरेंट टाइप के पॉपुलेशंस होती है वो एक स्पेसिफिक पर्टिकुलर पे एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड रहता है, तो इस टर्म को हम पॉपुलेशन interaction कहते हैं, ठीक है। जैसे अब इसमें देखेंगे, ये जो आपकी टेबल दी गई है एनसीईआरटी में, उसमें दिया गया है पॉपुलेशन interaction, ठीक है। उसमें यहाँ पे हम देखेंगे दिया गया है स्पीसीज ए और स्पीसीज बी, ठीक है। अब हम देखेंगे कोई भी स्पीसीज ए है और एक स्पीसीज बी है, ठीक है। तो क्या होती है यहाँ पर हम देखेंगे जो नेम ऑफ interaction है वो डिफरेंट टाइप के होते हैं। उनमें एक है म्यूचुअलिज्म, दूसरा है कंपटीशन, तीसरा है प्रेडेशन, नेक्स्ट है पैरासिटिज्म और नेक्स्ट है कॉमेंसलिज्म और नेक्स्ट है अमेनलिज्म, ठीक है। तो हम देखेंगे जो म्यूचुअलिज्म्स होती है वो एक ऐसी स्पेसिफिक इंटरेक्शंस होती है जिसमें दोनों स्पीसीज, ठीक है, एक स्पीसीज दूसरे स्पीसीज के टच में रहते हैं और दोनों को बेनिफिशियल होता है, दोनों को बेनिफिट मिलता है, तो इस टर्म को हम म्यूचुअलिज्म्स कहते हैं, ठीक है। मतलब इसमें स्पीसीज ए को भी फ़ायदा हो रहा है और स्पीसीज बी को भी फ़ायदा हो रहा है, किसी को नुकसान नहीं हो रहा है, तो इस टर्म को हम कहते हैं म्यूचुअलिज्म, ठीक है। मतलब टर्म ऐसी कंडीशन की इसको हम सिम्बियोसिस भी बोल सकते हैं, सहजीवी, जो लोग एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से रह रहे हो, लेकिन किसी को नुकसान ना हो रहा हो तो इस टर्म को हम कहते हैं म्यूचुअलिज्म कहते हैं, ठीक है। तो इसमें स्पीसीज ए को भी बेनिफिट हो रहा है और स्पीसीज बी को भी बेनिफिट हो रहा है। नेक्स्ट बात आती है कंपटीशन, ठीक है। कंपटीशन में क्या होती है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म से कम्पीट करता है, ठीक है। तो इसमें दोनों को नुकसान होता है, ठीक है। मतलब जो बहुत ज़्यादा सबल होगा, पावरफुल होगा, स्ट्रांग होगा, वो दूसरे पर अटैक कर देगा, चाहे ए बी पे अटैक करेगा, चाहे बी ए पर अटैक करेगा, और उसको इस एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने को परमिट नहीं करेगा, तो इसको हम कंपटीशंस कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आती है प्रेडेशन, ठीक है। इसमें शिकार करता है, तो जो सबल ऑर्गेनिज्म होता है वो शिकार करता है तो एक को फ़ायदा होगा और दूसरे को हो जाएगा नुकसान, ठीक है। इसको नुकसान हो जाएगा, इसको फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं प्रेडेशंस कहते हैं, ठीक है। प्रेडेशन मीन्स जो कार्निवोर्स ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो दूसरे का शिकार करते हैं, तो इस टर्म को हम प्रेडेशंस कहते हैं। नेक्स्ट आती है पैरासिटिज्म, ठीक है। इसमें आपने देखा होगा कि एक होस्ट होता है और एक होता है पैरासाइट। जो होस्ट होते हैं, होस्ट पर डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करते हैं और होस्ट को नुकसान पहुंचाते हैं, तो इसको हम कहते हैं पैरासिटिज्म, ठीक है। तो जो ऑर्गेनिज्म है उसको हो रहा है फ़ायदा, लेकिन जो होस्ट है उसको हो रहा है नुकसान। एक आती है कॉमेंसलिज्म, ठीक है। कॉमेंसलिज्म का मतलब होता है कि इसमें एक ऐसा ऑर्गेनिजम्स होता है जो दूसरे के टच में रह रहा होता है, लेकिन उसको तो फ़ायदा हो रहा है जो रह रहा है वो, लेकिन दूसरे को नुकसान भी नहीं हो रहा है, ठीक है। मतलब जो बी स्पीसीज है उसको नुकसान भी नहीं हो रहा है और इसको फ़ायदा हो रहा है, तो इस टर्म को हम कॉमेंसलिज्म्स कहते हैं, ठीक है। और उसके एग्जाम्पल्स भी आपको देखने पड़ेंगे। नेक्स्ट आती है एमेंसलिज्म, ठीक है। इसमें होता है कि बी स्पीसीज को नुकसान होता है और इसको नुकसान बिल्कुल नहीं होता है, ठीक। तो इसको हम कहते हैं ओमेंसलिज्म, ठीक है। तो ये है नेम ऑफ interaction. उसमें हमने देखा है म्यूचुअलिज्म, जैसे फंजाई वगैरह है, एक दूसरे के साथ रहते हैं, किसी को नुकसान नहीं होती। कंपटीशन, दोनों को नुकसान होता है। प्रेडेशन, एक को नुकसान होता है। पैरासिटिज्म, एक को फ़ायदा दूसरे को नुकसान हो रहा है। कॉमेंसलिज्म में एक को फ़ायदा दूसरे को नुकसान नहीं हो रहा है। एमेंसलिज्म एक को नुकसान हो रहा है, दूसरे को नुकसान नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने म्यूचुअलिज्म्स की बात करी, कंपटीशंस की बात करी, पैरासिटिज्म्स की बात करी और प्रेडेशंस की बात करी, ठीक है। ये बहुत ही इजी टॉपिक्स है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। प्रेडेशन में हम हमने देखा जैसे लायन वगैरह है, ठीक है, वो डियर्स वगैरह को क्या करता है, प्रेडेट कर लेता है।
कैच कर लेता है, पिक कर लेता है और उसको ईट कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है कि जो डिफरेंट टाइप के कंपटीशंस होते हैं, ठीक है। कंपटीशंस मीन्स होता है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को कम्पीट करता है, स्ट्रगल करता है। जैसे हमने जाना कि चार्ल्स डार्विन ने कहा था कि जो डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो इन्वायरमेंट में आने के बाद स्ट्रगल करते हैं और जो सबसे फिटेस्ट होगा वही नेचर में सर्वाइव कर पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो natural selection theory Charles Darwin ने दी थी वो लागू हो रहा है कि जो इन अपनी चाहे जू प्लैंकटन या फिर फाइटोप्लैंकटन होते हैं उनको डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म ईट करते जाते हैं, लेकिन जो उस कंपटीशंस को शेयर कर लेता है वो बच जाता है और उसकी स्पीशीज जो होती है वो मेंटेन रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर होती है कि जो फिटेस्ट होगा उसको डिफरेंट टाइप के कंडीशन से कम्पीट करना पड़ता है, इन्वायरमेंटल कंडीशन से, और जो डिफरेंट टाइप के उनके इनमीज़ होते हैं वो उनको ईट कर जाते हैं, ठीक है। तो इस टर्म को, इस कंडीशंस को हम प्रेडिशंस कहते हैं, और सॉरी कंपटीशंस कहते हैं, जो एक दूसरे के साथ कम्पीट करते हैं। नेक्स्ट बात आई जो मतलब पैरासिटिज्म होती है, उनमें हम हमने देखा कि जो होस्ट होते हैं, होस्ट पर डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जैसे टीनिया सोलियम वगैरह हम लोगों के पेट में रहते हैं, ठीक है। तो वो लोग क्या करते हैं कि होस्ट को नुकसान पहुंचाते हैं और ख़ुद को फ़ायदा होता है, तो इस टर्म को हम पैरासिटिज्म्स कहते हैं, ठीक है। इस टर्म को हमने क्या नाम दे दिया, पैरासिटिज्म्स। इनमें डिफरेंट टाइप के होते हैं, एक होता है इक्टो पैरासाइट, एक होता है इंडो पैरासाइट। इक्टो पैरासाइट ऐसे पैरासाइट जो हमारे शरीर के बाहर रह कर के हमको नुकसान पहुंचा रहे हों, उनको हम इक्टो पैरासाइट्स कहते हैं। एक होता है इंडो पैरासाइट जो शरीर के अंदर रह करके नुकसान पहुंचाते हैं, उनको हम इंडो पैरासाइट्स कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है कमर्शियलिज्म्स, ठीक है। कमर्शियलिज्म्स ये एक ऐसा interaction है, होता है जिसपे एक स्पीसीज जो होती है आ, उसको बेनिफिट्स होता है, लेकिन जो दूसरा ऑर्गेनिज्म होता है उसको कोई हार्म ना हार्म होता है और ना ही बेनिफिटेड होता है। जिस तरीके से डिफरेंट टाइप के ऑर्किड्स में एपीफाइट्स वगैरह मैंगो ब्रांच पे पाए जाते हैं, ठीक है। तो वो मतलब खुद को तो बेनिफिट करते हैं, लेकिन जो होस्ट होते हैं उनको कोई नुकसान भी नहीं होता है। तो इस तरीके के कंडीशंस को या इस तरीके के interaction को हम कॉमनसेलिज्म्स कहते हैं, ठीक है। और हम देखेंगे डिफरेंट टाइप के म्यूचुअल रिलेशनशिप होती है ट्री और वास्प में, ये पोलिनेशन करने में हेल्प करते हैं, या और भी डिफरेंट टाइप के ऐसे कंडीशंस होती हैं जिनमें इनको बेनिफिशियल्स होता है। नेक्स्ट आता है म्यूचुअलिज्म, ठीक है। इनमें क्या होता है कि एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ म्यूचुअल रहता है, जिसमें दोनों ऑर्गेनिज्म को बराबर फ़ायदा होता है, ठीक है। तो ये भी एक स्पेसिफिक टाइप की इंटरेक्शंस होती है जिसमें दोनों ऑर्गेनिज्म को, both organisms are beneficial for this, ठीक है। उनमें जैसे हम फंगस को देखेंगे, माइकोराइजा वगैरह होता है, लेग्यूमिनस बैक्टीरियाज होती हैं जो हमारे सॉइल में या फिर जो डिफरेंट टाइप के प्लांट होते हैं उनमें नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं और उनके रूट नोड्यूल से खुद अपना न्यूट्रिशन भी गेन करते हैं, ठीक है। तो ये भी होता है, इसको हम म्यूचुअलिज्म्स कहते हैं, जिनमें जो दोनों टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं दोनों को बेनिफिशियल्स होता है और दोनों होराफाइट्स होते हैं इसके लिए, ठीक है। तो ये बहुत ही आसान चैप्टर है, इसमें आ, हमने आपको पहले से भी पढ़ा रखा है, इसको हमने आज आपको रिवाइज भी करा दिया कि जो डिफरेंट टाइप के इंटरेक्शंस हैं उनके इंटरेक्शंस के बारे में हमने जाना, ठीक है। आ, उसमें हम लोगों ने पढ़ा mutualism, competitions, predation, parasitism, commensalism और एमेंसलिज्म, ठीक है। आ, आपका कल से प्री बोर्ड भी होने वाला है, उसके लिए आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर लें। और ये चैप्टर आपका जो बायो का है ये बहुत ही इजी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, खूब अच्छे से पढ़ लीजिए। इसको हमने रिवाइज भी करा दिया, ठीक है। Okay, thank you very much.